स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? देखिए आज एक नया इशू फिर हम लेके आए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से साइंस एंड टेक में आता है और अगर आप इसको बेशक समझ लेते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चंस आप क्रैक कर सकते हैं। आपसे एग्जाम में प्री में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इस टेक्नोलॉजी के बारे में पूछा जा सकता है ये क्या करती है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम आगे चलते हैं। देखिए ह्यूमन सेल्स ग्रोन किए गए हैं मंकी एम्ब्रॉय के साथ, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट एथिकल डिबेट है ये बेटा, इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल है 21 अप्रैल का, उससे है। देखिए इसे हम कई बार कर चुके हैं। हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियल लैब कंडीशन में stem सेल को, अ, एम्ब्रॉय में डालते हैं और इसको लैब में ही यूज़ करते हैं। फ्यूचर इसका बहुत है कि ट्रांसप्लांट कर सकते हैं इन सारे बॉडी पार्ट्स को, क्योंकि ह्यूमंस और लीवर, ह्यूमंस और पिग्स के जो बॉडी पार्ट्स हैं वो ऑलमोस्ट मिलते थे पहले, तो एवोल्यूशन के साथ चीज़ें बदली हैं, तो उससे रिलेटेड एडिटोरियल है, ये बिना वेस्ट किए चलते हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने एक्सप्लेन किया था why human cells grown in monkey embryo ने इथिकल डिबेट को जन्म दिया कि भाई ऐसे क्यों एथिकल डिबेट है। 21 अप्रैल 2021 का है। अब इससे स्टार्ट करने से पहले आप समझिए कि <clears throat> research कैसे की जाती है। रिसर्च में क्या होता है, ह्यूमन stem cells ली जाती हैं, पिग का एम्ब्रॉय लिया जाता है, इसको ऐड कर दिया जाता है। पिग जो है इंक्यूबेटर की तरह काम करता है। इसके बाद जो इससे जब ये मेच्योर होता है, ह्यूमन ऑर्गन्स इसके अंदर ग्रो कर जाते हैं और फ्यूचर में जब इसे हम यूज़ करना चाहते हैं तो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन कर सकते हैं ह्यूमंस के अंदर, जिसकी हमें बहुत ज़्यादा नीड है। और, अ, मार्केट में अगर आप बात करें तो भाई इतने ह्यूमंस तो अवेलेबल हैं नहीं कि सबका डिमांड को फुलफिल कर दें, तो उसके लिए एक एथिकल है। अगर इसी हाइब्रिड को हम आगे फ्यूचर में ले जाते हैं तो देखिए इस तरीके के जानवर आपके सामने आ सकते हैं जो थोड़े अजीब और यूनिक से लगेंगे। तो क्या आप चाहते हैं इस तरीके के जानवर धरती पे हों जिसे हम क्लिनिकली और लैब में बनाएं? तो एज ऑब्वियस है हर बंदा नहीं चाहता। साइंस एंड टेक में क्या है, इसे, अ, कैमरा बोलते हैं। देखो कैमरा क्या होता है, कैमरा की अगर हम बात करें तो जो कैमरा है वो टेक्नोलॉजी है क्या, जैसे आपने देखा होगा कि हिंदू मैथोलॉजी में लॉर्ड शिवा ने, आ, एक बेबी जिसे आज लॉर्ड गणेशा बोलते हैं इनको जन्म दिया था, तो इनके हेड को ट्रांसप्लांट कर दिया था, आ, एलिफेंट के हेड से। तो ये जब ट्रांसफ़र है इसको भी, आ, कैमरा रिसर्च बोला जाता है। ये देखिए मैथोलॉजीज़ में भी है, कई सारे ऐसे रिसर्च हमें मिली हैं जिसमें हॉर्स और ह्यूमन एक साथ दिखे हैं बॉडी में। तो ऐसी चीज़ें हैं मैथोला-, मैथोलॉजीज़ में अगर हैं तो प्रोबेबली पॉसिबल भी हो सकती हैं, बट क्या ये करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इस पर रिसर्च है। देखिए प्री में पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा, साल्क इंस्टीट्यूट ने किया है, Salk Institute for Biological Studies in US थी, इन्होंने रिसर्च की है, ठीक है, कैमरा रिसर्च की है, इन्होंने पहली बार किया है, ह्यूमन सेल्स को ग्रोन किया है मंकी एम्ब्रॉय के साथ। अब मंकी एम्ब्रॉय के साथ इसे ग्रोन किया है, मैकाओ मंकी को यूज़ किया गया इस चीज़ के लिए और मकाओ मंकी को इसको यूज़ करके इसे बनाया गया था। ये बेटा जाहिर सी बात है इसको लैब में बनाया गया है, ठीक है, डिस्टिंक्ट स्पीसीज़ हैं, दोनों एक दूसरे से मिलती हैं, बट अगर इसको ह्यूमन एम्ब्रॉय सेल्स को मकाउ मंकी के साथ बनाया गया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर इस हाइब्रिड एम्ब्रॉय को सच में वूम में ट्रांसप्लांट कर दिया जाए तब बनाया जाए तो शायद न्यू काउंट ऑफ एनिमल आएगा। अभी तो इसे लैब में बनाया गया था, बट अगर इसे बेटा सच में वूम में डाल दिया जाता तब पैदा होता तो क्या पैदा होता, एक ह्यूमन मंकी पैदा होता जिसमें मैक्सिमम फीचर्स इंसान जैसे भी मिलते, तो थोड़ा अजीब होता ये, बट चीज़ें ये हुई नहीं हैं। अब ये क्या है, ये क्यों किया गया ऐसी रिसर्च, इसलिए की गई क्योंकि जाहिर सी बात है ये कैमरिका, कैमरिक टूल है जिसके थ्रू किया गया। कैमरिजाज जो है ये क्या है, ये सेल्स दो डिस्टिंक्ट स्पीसीज़ की उठाई गई हैं, हाँ, ह्यूमन और मंकी को एक साथ उठाया गया है। अगर इसको सच में इसमें डाल देते तो इसकी स्टडीज़ कुछ और होती, बट इन्होंने कहा है कि हमारा पर्पस ये नहीं है कि हम इसको स्टडी करें, हमें सिर्फ ये देखना था इससे होता क्या है। जो ये एम्ब्रॉय बनाया गया था ये बेटा 19 दिन तक जिंदा रहा। ऐसी एक स्टडी 2017 में भी करने की कोशिश की गई थी, तो उसमें पिग को उठाया गया था, कहा गया ये सिमिलर है ह्यूमन के जैसा, पर पिग जो है बहुत पुराना है, 90 मिलियन ईयर्स पहले हमसे इवॉल्व हुआ था, तो आज पिग से हमारी बॉडी नहीं मिलती, तो ये जो इवेंट था ये फेल हो चुका था। इसके बाद फिर हमने कहा चलो ऐसी स्पीसीज़ को देखते हैं जो हमसे थोड़ी नज़दीक हो। नज़दीक का मतलब ये नहीं है कि आपका 100-200 साल, वो भी हज़ारों साल पुरानी होगी, बट मंकी से हम इवॉल्व हुए हैं आज से 10-15 हज़ार साल पहले, तो जाहिर सी बात है मंकी बहुत सिमिलर है हमसे, तो हमने इसको यूज़ किया। आ, कैमरिक रिसर्च का पर्पस क्या होता है? कैमरिक रिसर्च का बेटा पर्पस ये है कि ये हमें रिसर्च और मेडिसिन के लिए टाइम देता है। हम एक एम्ब्रॉय बनाते हैं, हम ये समझ सकते हैं ह्यूमंस कैसे डेवलप हुए, उनकी डिजीज़ कैसी है और इसको एजिंग और प्रोग्रेशन कैसे होता है। हम रिसर्च किसी काइंड के ड्रग्स को इस पर कर सकते हैं ताकि क्लिनिकल मेथड में हम समझ पाएँ, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए यूज़ किया जा सकता है। रिसर्चर्स इस टूल से ये समझ सकते हैं कि सर्टन टाइप ऑफ कैंसर जो हैं इनको हम कैसे इंजीनियर कर सकते हैं ह्यूमन सेल्स के लिए। देखिए अभी कैंसर का कोई सटीक इलाज नहीं है, तो अगर ऐसी चीज़ें होती हैं तो फ्यूचर में इसका भी सटीक इलाज आ सकता है। एच I V AIDS के लिए आप इसमें काम कर सकते हैं, तो चीज़ें बहुत हैं। रिसर्चर ने फिर भी कहा है कि इनका कोर्स सिर्फ डिजीज़ प्रोग्रेशन को पढ़ने के लिए था आ, कैमरिक मॉड्यूल पे, ताकि वो और चीज़ें बेहतर समझ पाएँ, रिजल्ट देख पाएँ कि एनिमल मॉड्यूल उनके लिए क्या कर सकते हैं, तो उस पर रिलेटेड ये चीज़ थी। इसके बाद आगे देखते हैं क्या कंसर्न है, एथिकल कंसर्न इसके लिए क्या है। तो देखिए बेटा कई सारे ऐसे हाइब्रिड टूल्स पहले भी यूज़ किए जा चुके हैं। अगर आप देखेंगे तो एक आ, गोट और शीप को मिलाकर एक एनिमल बनता है जिसे हम ग्रीब बोलते हैं। ये ग्रीब जो है ये बॉर्न हुआ रिसेंटली, हमने देखा था 2014 में आयरिश फॉर्म में ये हमें दिखा था। ये हाइब्रिड था पर ये नेचुरली था, इसमें ह्यूमन इंटरफेरेंस बिल्कुल नहीं था। ये गोट और शीप के मेट से ऑटोमेटिकली निकला था जिसे हमने गीप नाम दिया था। ये गीप जो था आर्टिफिशियली नहीं था, बट इसमें प्रॉब्लम क्या थी, ये फर्टाइल नहीं होता, इनफर्टिलिटी होती है। तो इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि ये फ्यूचर में अपनी स्पीसीज़ को बढ़ा नहीं सकते, ये मिसलीड है, सडन पैदा हो गए, ठीक है। ऐसे म्यूल्स हैं जो पैदा किए जाते हैं, ये म्यूल्स हैं, ये हाइब्रिड हैं, ये फीमेल हॉर्स और मेल डंकी से बनाए जाते हैं। तो ये क्या है, ह्यूमन इंटरफेरेंस से बनाए जाते हैं, जिसको आप हिंदी में खच्चर बोलते हैं।
आपने सुना होगा खच्चर वर्ल्ड, वो हैं ये। ये भी बेटा फर्टाइल नहीं होते, ये अपने बच्चे खुद नहीं पैदा कर सकते, ये सक्सेसफुली आज भी जिंदा हैं, अपनी लाइफ जी रहे हैं, हेल्दी लाइफ जीते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम आ, कैमरे को फॉलो नहीं कर सकते, कैमरे हम फॉलो कर सकते हैं, बट अभी ये एथिकल डिबेट है कि होना चाहिए नहीं होना चाहिए। अभी भी कंसर्न है कि अगर कैमरा की रिसर्च को हम फॉलो करते हैं और दो डिस्टिंक्ट स्पीसीज़ को जोड़ते हैं तो क्या एथिकल ग्राउंड में सही है कि नहीं है। भैया स्पीसीज़ पैदा तो होती हैं बट ये फर्टाइल नहीं है, फ्यूचर में काम नहीं कर सकती, तो एक प्रॉब्लम होगी। इसी के लिए रिसर्चर ने कहा है कि ये फ्यूचर की लीड है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। आ, हमने अभी ये किया था कि हम देखें कि इसमें क्या हो सकता है। अभी हमारा कोई भी पर्पस नहीं है कि हम ह्यूमन सेल्स को यूज़ करें या किसी चीज़ के लिए करें, बट अगर ह्यूमन सेल्स कल को बनती हैं और आपको ऑर्गन डोनेट किया जाए और कहा जाए भाई ये बंदर से निकाला गया जो हाइब्रिड है, तो शायद कई लोग बहुत अनकंफर्टेबल होंगे, यार हम नहीं लगवाएंगे। इसी की तरह की चीज़ें रिसर्च ने इन्होंने ये क्लियर किया है कि भैया इनका कोई भी रिसर्च का पर्पस ये नहीं है कि ये ह्यूमन ऑर्गन के लिए यूज़ किया जाए, कुछ भी किया जाए। इन्होंने कहा कि ये इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं, डेवलप करना चाहते हैं चीज़ें कि how cells of different species communicate with in another. इन्होंने कहा है कि कैसे एक एनिमल की दूसरे एनिमल के साथ सेल कम्युनिकेट करती हैं और क्या चीज़ें चेंज कर सकती हैं। कुछ साइंटिस्ट अभी भी कहते हैं कि भाई ये चीज़ें फ्यूचर में अच्छी हो सकती हैं ताकि फ्यूचर में हम ह्यूमन को ऑर्गन ट्रांसप्लांट के लिए स्पेस दे पाएँ और बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हों जिसके थ्रू हम ह्यूमन ट्रांसप्लांटेशन कर सकें। देखिए इसी से मिलता जुलता जीन एडिटिंग एक वर्ड है जिसे सी आर क्रिस्पर बोलते हैं। क्रिस्पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक डॉक्टर थे, डॉक्टर ही जिनकुई, चाइना में, इन्होंने एक चीज़ की थी। इन्होंने क्या किया था, क्रिस्पर टेक्नोलॉजी को यूज़ करके ट्विन गर्ल्स को पैदा किया था। इनमें H I V virus, H I V infected थे ताकि एड्स ना हो, तो इसको चेंज करने के लिए इन्होंने जीन ट्रांसप्लांट, जीन एडिटिंग की थी। जीन एडिटिंग के बाद जब इन्होंने इस जर्नल को छापा था तो चाइनीज़ कोर्ट ने इनको तीन साल की जेल दी थी और इन पर तीन मिलियन युआन, तकरीबन तीन करोड़ रुपए का फ़ाइन लगा दिया था, क्योंकि ये इलीगल मेडिकल प्रैक्टिस है जो वर्ल्ड में अभी एक्सेप्टेड नहीं है। अब क्रिस्पर क्या होता है, C S A nineteen protein nine को यूज़ किया जाता है। क्रिस्पर होता है clustered regularly inter space short palindromic repeats. देखिए इसमें क्या होता है, एक नॉर्मल सा आरएनए बाहर बनाया जाता है वायरस की तरह और ये आपके जीन एडिटिंग का काम करता है और आपके जीन को एडिट कर देता है। देखिए एक सिंपल सा लॉजिक है, जीन एडिटिंग बहुत आसान चीज़ नहीं है, बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ है। मान लीजिए ये आपका आरएनए जा रहा है, ये आपका डीएनए का पूरा ट्रेस लेके चलता है, तो हम इसको यहाँ से काट दें, इसकी जगह इसको जोड़ दें और यहाँ पर नई एक मैसेजिंग को ऐड कर दें, तो आपकी जीन एडिटिंग हो जाएगी। तो हो सकता है जो गड़बड़ आपके जीन में चल रहे हैं, जो चीज़ आपको डिजीज़ कर सकते हैं, उसको हम बदला जा सकता है। इसका प्रोसेस क्या है, इसे कैसे किया जाता है, ये आपके सामने लिखा है, बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ये टारगेटिंग होती है आपका एक क्रिस्पर आरएनए। पहली चीज़ क्या होती है, एक वायरस इन्वेड बैक्टीरिया सेल करता है, न्यू स्पेस बनाता है, वायरस से बनता है।
इसके बाद फिर क्रिस्पर आरएनए फॉर्म किया जाता है और इसको फिर इसमें डाल दिया जाता है, तो वायरल जीनोम में उसको डेवलप करके उसको ब्रेक कर देता है और न्यू वायरल यहाँ पर इस तरीके से इसमें डेवलप कर दिया जाता है। तो जाहिर सी बात है आरएनए में अल्टरेशन करता है, उसको चेंज करता है, फिर उसको हटा के उसमें नई चीज़ें अडॉप्ट करा देता है। तो ये एथिकल प्रैक्टिस नहीं है भाई। आप जीन एडिटिंग करेंगे तो फ्यूचर में आप सुपर ह्यूमन बनाने की कोशिश करेंगे। ऑलरेडी चाइना इस पर कोशिश कर रहा है जो लोगों के सामने नहीं है। फिर भी ये कहा जाता है कैम्ब्रिया स्टडीज़ जो है ये मेजर डिबेट का पोर्शन है, क्योंकि एथिकल ग्राउंड पे ये सही है कि गलत है इसमें हम कुछ नहीं कह सकते। अगर ह्यूमन लाइफ ह्यूमन हेल्थ की बात करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो डेवलपिंग कंट्रीज़ जैसे इंडिया है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को यूज़ करती है, तो ये चीज़ है। जाहिर सी बात है जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप्स अलग चीज़ है, पर ह्यूमन में जेनेटिकली चेंजेस करना बहुत बड़ी चीज़ होगी। तो ये डिबेट का क्वेश्चन है, फ्यूचर में हो सकता है इसको हम यूज़ करें कि ना करें ये हमें अभी नहीं पता। बट पहला ह्यूमन एम्ब्रॉय बना तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन गया लोगों की डिबेट के लिए। अब क्वेश्चन आता है जैसे चाइना इस टाइम पे जीन एडिटिंग करने की कोशिश कर रही है, Chimera बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर ये फॉलो कर ली जाती है तो ह्यूमन को आप क्योर कर सकते हैं, उनकी डिजीज़ को समझ सकते हैं, उनके कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं। चाइना सुपर ह्यूमन के कॉन्सेप्ट में आज तक लगी हुई है, तो इसके लैब पर जीन एडिटिंग आज भी होती है, बहुत हिडन चीज़ें करती है। तो जाहिर सी बात है जैसे एक वायरस है, वायरस को भी आप फ्यूचर में और बेटर अपडेट करके हाँ ह्यूमन लाइफ को डेंजर में डाल सकते हो। तो ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं। अल्ट्रेशन शीट्स का भी किया जा सकता है, जेनेटिकली सुपर शीट्स बनाई जाती है, जेनेटिकली मॉडिफाइड शीट्स बनाई जाती हैं। तो देखिए साइंस एंड टेक में हम चीज़ें कर रहे हैं, मॉडिफिकेशन हम कर रहे हैं, बट अभी स्पीसीज़ में मॉडिफिकेशन नहीं किया, टू स्पीसीज़ को हमने एक साथ मर्ज नहीं किया। अभी कई सारी ऐसी शीट्स हैं जिनको हमने मर्ज करके एकदम यूनिक शीट्स बनाने की कोशिश की है। कई शीट्स को मर्ज करते हैं, कई प्लांट्स को मर्ज करते हैं, तो ये सारी चीज़ें तो हम लोग भी कर रहे हैं, इंडिया में भी कर रहे हैं। बट ह्यूमन और अदर एनिमल्स के जीन्स और stem cells को लेकर प्रोडक्शन करना थोड़ा ख़तरनाक है, इसे नहीं करना चाहिए। एथिकली अगर बात की जाए तो ये गलत भी है, इसको करना नहीं चाहिए, बट लोग करते हैं। फ्यूचर इसका क्या है इसके बारे में अभी हम कुछ नहीं कह सकते, ये एथिकली सही है कि गलत है ये तो ह्यूमन हेल्थ और ह्यूमन साइंस बताएगा, हम लोग कुछ नहीं होते इसके बारे में बात करने पर। अगर एथिकल ग्राउंड पे आज की डेट में बात की जाए तो ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत चीज़ें हमारे हाथ में आ जाएंगी। हमें भगवान बनने की कोशिश नहीं करनी, हमें इंसान बन के रहना है, वही हमारे काम का आएगा। तो एथिकल टॉपिक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, इसलिए आपसे डिस्कस करना ज़रूरी था। आज के लेक्चर के लिए इतना ही बेटा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। देखिए कमेंट बॉक्स मैंने बंद कर रखा है, बेहतर कनेक्शन हम लोग कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, बट वहाँ पे भी अगर आप बैड कमेंट्स करते हैं या बैड वर्ड्स बोलते हैं तो वो थोड़ा गलत होगा। देखिए वर्ड्स अपने सही रखिए, फेक आईडीज़ बनाकर कमेंट्स ना करें, आप जेन्युइन बने। एक टीचर की तरह हमारा काम पढ़ाना है, हमने फ्यूचर और पास्ट में क्या किया उससे आपको कोई मतलब नहीं है। आपको अपना प्रेजेंट बनाना है तो बनाइए। एक सीरियस I A S aspirants को हम जोड़ना चाह रहे हैं, हम किसी इडियट को नहीं जोड़ना चाहते। तो अगर आप सीरियस I A S aspirant है, आपने सपना देखा, आप उसे पूरा करना चाहते हैं, तो मैं सिर्फ एक माध्यम हूँ, मैं आपके लिए ना भगवान हूँ ना आपके लिए अच्छा बुरा इंसान हूँ। इस माध्यम को आप अपने लिए यूज़ करिए, that's all. बेहतर कनेक्शन करते हैं, बेहतर लाइफ बनाते हैं, वही जरूरी है। आज के लिए साइनिंग ऑफ, जय हिंद, वंदे मातरम।